किया आप अपना ग्रोफ डिमेट अगाउन बन करना चाहते हो या अभी आपको डिमेट बंन करना नहीं आता है तो यह वीडियो आपके लिए this special है क्योंकि आज इस वीडियो में आपको सबसे पहले आप को अगर आप पिन की होंगे तो इसके लिए आपको आनलाइन प्रिक्रिया करनी पड़ी होगी लेकिन जैसे आप ग्रोडिमेट अकाउंट को क्लोज करोगे यानि बंद करोगे उसके लिए आपको अप्रिक्रिया करनी होगी यानि की आपको कुर्या करना पड़ेगा इड्रेस पर इसके लिए आपको फरम करनी होगी है यूट्यूब चलन ठेक वज़ून तो चलिए शुरू करते हैं अब मैं आपको ले चलता हूं अपने मुबाइल के स्क्रीन पर रहाँ पर मैं आगया हूं अपने मबाले के एक्स्रीम पर और यह ग्रूव अप्लिकेशन है आपको यहां पर राइशार में कोर्णर पर अपने प्रोफाइल पर क्लिक कर देनी है उसके बाद आपको इसकोल करके नीचे आनी है अपको यहां पर हेल्प इस सपोर्ट का आइकन दिखेगा आपको इसके बाद आपको यहां पर आर्टेकल दिखने को मिल जाएगा कि यहां पर यहां पर मेंटेनेस चार्ज है वह 0 रुपे है ठीक है फिर आपको करना क्या है कि आपको ग्रूव अप्लिकेशन का डिमेट अगाउन क्लोज करवाने के लिए फार्म फिलप करना होगा आपको इसके क्लिक करोगे और ये फार्म पिडिय है में आ घृट होगा अपको इसे कैसे फिलप करना है यहां पर इसके बाद पर मेंसनं कर देना और यहां पर आपको closure लिखा है and related by आपको यहां वियोपो select करनी है फिर इसके बाद को यहां पर बहुत पर select करनी है फिर उसके बाद address लिखा है next बिलन तो आपको इसे से मरेने देना है फिर इसके बाद dear sir madam है अगर आपका join account है तो आपको week the solder करना नहीं तो आपको आई पर क्लिक करनी है फिर इसके बाद आपको account holder details लिख के आएगा तो आपको dpid यहां पर देख सकते हूं यह आठंक होता है और client ID अभी हमें पता नहीं तो चलिए अब मैं आपको बताता हूं क्लाइंट ID कैसे मिलेगा उसके लिए आपको चली जाना होगा आपके अप्लिकेशन में तो चलिए मैं वहां से जाता हूं आपको बताता हूं कि dpid यहां क dpid और client ID क्या होता है dpid और client ID पता करने के लिए आपको profile पे click कर देनी है फिर उसके बाद आपको यहां पर account details लेकर आएगा आपको इस पर select करके आप पता कर सकते हो आपको dpid जो आठंग का आगे कर रहेगा वह आपका dpid और आठंग पीछे कर रहेगा वह आपका client ID हलाकि मैं इसे open करूंगा लेकिन यहां पर आपको कुछ दिखाई नहीं देगा क्योंकि यह privacy के जरिए यह आपको नहीं होगा अब आपको यहां पर अपना dpid आठंग क और यहां पर client ID आठंग का टाइप कर देनी है फिर इसके बाद टेडिंग एनसी जो भी एसी लिखा इसे छोड़ देना है फिर इसके बाद नियम आपका जो नाम होगा वह यहां पर लिखेंगे एड्रेस जो होगा वह आपको एड्रेस लिखना है city लिखनी है state और pin code के account अगर आपके account डिमेड अकान में balance है तो यह आपको form fill up करनी होगी तो यहां पर आपको नहीं है तो आपको यहां पर not apply sign up कर देना है और फिर इसके नीचे वाला जो है आपको खाली ऐसे ही रहने देना है फिर इसके बाद आपको नीचे आना है लिखा यहां पर फर्स्ट अब करना क्या है आपको नेम लिखना है फिर signature अब आपको मैं बताओं कि यहां पर आपको एक अड्रेस बताओंगा उस अड्रेस पर आपको इस फॉरम फिलब करके उसे कुरियर कर देनी है तो चलिए वह जो एड्रेस है वह है अन्थेनी दीपक ग्रो हैज 11 80 50 रोड फोर् करोगी आपके बता दो कि यहां पर अकाउंट क्लोज होने के लिए आपको और भी तीन सवधनियां बढ़त रहे होगी अगर आपका अकाउंट में अगर फंड है तो आपका अकाउंट नहीं रहना चाहिए और दूसरा बात है कि आपका अकाउंट जो है माइनस में नहीं र अकाउंट असानी से क्लोज हो जाएगा